हेलो दोस्तों स्वागत है आपका इस वीडियो में और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अभी नए अपडेट के बारे में आप सभी लोग जानते हैं IB ACIO का एक्जाम आपका अभी इसी मन्त हुआ है और उन्होंने जैसा कि promise किया था कि 4-5 दिन के बाद में answer keys आ जाएंगी तो answer keys आपकी आ गई हैं बट अभी answer keys officially नहीं आई है यानि कि IB के द्वारा officially announce नहीं किया गया है कि answer keys आ गई है बट आप लोग अपने marks चेक कर सकते हैं answer keys देख सकते हैं और marks चेक कर सकते हैं इसलिए मैं आपको तरीका बता देता हूँ क्या करना है आपको देखिए आप लोगों को यह link पे click करना है यह link आप लोगों को मैं description box में और comment section में pin कर दूँगा इसके अलाबा या फिर telegram पे भी आप लोग join कर लीजेगा telegram channel मेरा है at amantrivedi search करेंगे telegram पे तो आपको मेरा channel मिल जाएगा वहाँ पर मैं यह link आपको देदूगा comment में भी और description में भी देदूगा आपको इस link के उपर click करना है जैसे ही आप इस link पे click करेंगे आपको login करना पड़ेगा ठीक है वो login ID मांगेगा और password मांगेगा तो login ID और password आप लोगों के पास अपनी mails पे होगा तो पहले आप login डाल दीजेगा password डाल दीजेगा जब आप login ID और password डाल देंगे तब आपके साथ में क्या होगा मैं आपको आगे का process बताता हूँ तो देखिए तब आपको क्या करना है जैसे मां लीजे ये page मेरा खुला हुआ है एक tab खुला हुआ है इसी तरीके का आपका page खुल जाएगा login करने के बाद में आपकी सारी details आपके सामने आ जाएगी आपका नाम पता सारी चीज़ें आपके सामने आ जाएगी फिर आपको क्या करना है इस पर right click करना है जैसे मैंने यहाँ पर right click किया तो मेरा यह Macbook है तो अलग तरीके से दिखा रहा आपका Windows होगा तो अलग तरीके से दिखाएगा यहाँ पर एक option होता है View Page Source आप View Page Source पे क्लिक कर दीजेगा जैसे ही आप View Page Source पे क्लिक करेंगे इस तरीके का एक page खुल जाएगा जैसे मैंने यहाँ पर यह Open कर रखा है इस तरीके का page आपके सामने खुल जाएगा जिसमें बहुत पूरे उस page की coding होती है ठीक है तो जैसे ही आप View Page Source करेंगे तो आपके सामने एक उसके बाद आपको वो page नहीं खुलेगा बिसिकली तो आपको क्या करना होगा उसमें refresh करिएगा उपर यहाँ पर जैसे माली जी यह नहीं खुलता है तो आप यहाँ पर refresh करिए जब आप refresh करेंगे तो यह continue के बारे में पूछेगा क्या continue करना आप continue कर दीजेगा जैसे ही continue करेंगे आपके सामने यह page खुल जाएगा ठीक है तो जब refresh करेंगे confirm करेंगे resubmission को और continue कर देंगे इतना हो जाएगा उसके बाद देखिए आपको क्या करना है उसके बाद आपको यहाँ से ctrl F दबाना है ठीक है उसके बाद आपको ctrl F प्रेस करना है ctrl F अगर आप यहाँ पे दबाएंगे तो इस तरीके का आपके सामने एक page खुल जाएगा यह देखिए आपके सामने एक option खुल जाएगा जहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं आप इसमें आपको type करना है cdn इसमें आपको क्या type करना है cdn जैसे ही आप cdn type करेंगे आपके सामने इस तरीके से आ जाएगा जो की highlight होकर आ रहा होगा फिर आपको क्या करना है जहां से यह HTTPS लिखा है यहां से इसको highlight करना है और जहां तक ही HTML लिखा हुआ है यहां तक इसे highlight कर Дेना है ठीक है यानि कि आप इसे HTTPS से उठाके HTML तक इसे copy कर लेंगे इसको आप Ctrl-C पे लवा के copy कर लेंगे जैसे ही आप copy करेंगे आपके सामने answer keys copy करेंगे उसके बाद उसको आप tap में यहाँ डालेंगे प्रेस करेंगे enter आपके सामने answer keys open हो जाएंगे यह सामने देखें मैंने answer keys open कर रखी है इनको आप download भी कर सकते हैं और उसके बाद अपने marks को check कर सकते हैं ठीक है तो यह process है जो कि आपको करना है Ctrl-F दवाना है उसके बाद cdn type करना है उसके बाद जो link आएगा उसको copy करना है नए tab में जाकर उसे आपको enter करना है और उसके बाद आपके answer keys open हो जाएंगे और आपने marks को check कर सकते हैं ठीक है अभी यह official नहीं है तो इतना लंबा process है जब officially आ जाएगा तो आप direct answer अपना login ID password डालके भी check कर सकते हैं ठीक है तो यह तरीका है आप इसके तुरू अपने answer keys को check कर सकते हैं आज भी SCI को form के लिए यह update था जो मैंने आपको बताया इसलिए मैं यह यह वीडियो आपके बसाने बना रहा हूँ ठीक है इसके अलाबा UN Academy पर मेरे बहुत सारे courses आ रहे हैं तो यहीं तक रखते हैं अपनी बात को आप लोग जल्दी से marks चेक करिए और फिर मुझे बताये कितना नंबर आए टेलिग्राम चैनल जॉइन कर लो at Amantrivedi सर्ज करके comment और description box में उसका link भी दे दूँगा बहुत बहुत धन्यवाद आपका ये वीडियो देखने के लिए आपका देश शुबहूँ टेक कियर बपाय